Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग आयतन के फाइनल पार्ट को पढ़ेंगे। इससे पहले दो पार्ट हम लोग पढ़ चुके हैं आयतन में और आज इसका तीसरा पार्ट है और यही आपका अंतिम पार्ट है आयतन में, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए इसमें देखिए सारे मिक्स क्वेश्चन है। इसमें देखिए तीन सेंटीमीटर त्रिज्या और चालीस सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलन को पिघलाकर एक गोला बनाया गया है, गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। अब एक चीज आप लोग पहले ही जानते हैं कि जितनी भी पहले मैंने वीडियो बनाई है उसमें जहां पर भी आया है कि किसी चीज को पिघलाकर दूसरी चीज बनाई गई है अगर, तो क्या होगा, इसका मतलब है कि दोनों का आयतन बराबर है, ठीक, दोनों का आयतन बराबर है। अब यहाँ पे देखिए तीन सेंटीमीटर त्रिज्या और चालीस सेंटीमीटर ऊंचाई वाला बेलन, तो बेलन और उसकी ऊंचाई वो त्रिज्या आपको दी गई है, गोले की त्रिज्या ज्ञात करनी है, ठीक है। बेलन की त्रिज्या आपको दी गई है, गोले की मान लीजिए गोले की त्रिज्या, गोले की त्रिज्या पूछी गई है, वही आपको निकालनी है, ठीक है। त्रिज्या बराबर आर वन, आर वन मान लीजिए, क्योंकि इसकी तो आपको पहले दी गई है तो ये आर ही रहने दीजिए। तो आपको लिखना होगा जब जब दोनों पिघलाकर कोई चीज बनाई गई है तो समझ लीजिए कि दोनों का आयतन बराबर होंगे। तो गोले का आयतन बराबर, गोले का आयतन बराबर बेलन का आयतन, ठीक है, आयतन, ठीक है। कुछ लोगों की शिकायत रहती है कि सर आप बहुत जल्दी जल्दी बोलते हैं या बहुत जल्दी जल्दी सॉल्व सॉल्व करते हैं, इसलिए आज कोशिश करूंगा कि थोड़ा सा स्लो करूंगा, ठीक है। गोले का आयतन कितना होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक है, पाई आर वन मानी थी, ठीक है, आर वन क्यूब, यही आपसे पूछी गई है। और बेलन का आयतन है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक, तो चार बटे तीन पाई अभी ऐसे रखिए, आर वन क्यूब ऐसे रखिए, पाई पाई रखिए ऐसे, आर स्क्वायर कितनी, आर इसकी है तीन, तीन गुणे तीन हो गई, ठीक है, एच इसकी चालीस सेंटीमीटर है, तो चालीस सेंटीमीटर रख ली, ठीक। अब आर वन क्यूब इधर ही रखिए, बाकी चीजें उधर लेके जाइए, तो आर वन क्यूब बराबर पाई गुणा तीन गुणा तीन गुणा चालीस। अब देखिए तीन भाग में है, उधर जाएगा तो गुणे में आ जाएगा, ठीक है, बटे में हो जाएगा चार गुणे पाई, ठीक, तो पाई पाई कैंसिल हो गया, चार दहाम चालीस हो गया, ठीक, तो ये दस हो गया। अब देखिए आर आर वन क्यूब बराबर क्या हो गया, तीन गुणे तीन गुणा तीन गुणा दस, ठीक, तीन बार तीन है और एक बार दस है। अब आर वन मतलब अब इसका क्यूब रूट निकालिए, क्यूब रूट निकलेगा तो तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा दस। अब देखिए क्यूब स्क्वायर रूट होता है तब दो चीजों का जोड़ा बनाते हैं, और जब तीन क्यूब होता है तो तीन चीजों का जोड़ा। अब देखिए क्यूब रूट में जब भी तीन तीन चीजों के किसी भी संख्या के तीन जोड़े बन जाए, एक जोड़ा बन जाए, तीन सेट, तीनों तीन संख्याओं का सेट बन जाए, तो उसमें से एक बाहर आ जाता है। तो आर वन बराबर कितना हो गया, तीन ऐसे ही रहेगा, अब टेन के साथ तो जोड़ा बन ही नहीं रहा, तो root cube root ten, cube root ten, three cube root ten centimetre, यही आपकी गोले की त्रिज्या है, थ्री क्यूब रूट टेन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौदह सेंटीमीटर व्यास के गोले के परिगत बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे एक चीज समझ लीजिए, परिगत बेलन होता कैसे है। जैसे गोला है, ये देखिए ये गोला है, इन्होंने बताया चौदह सेंटीमीटर, तो चौदह सेंटीमीटर इसका व्यास है, चाहे ऐसे ले लीजिए चाहे ऐसे ले लीजिए, ठीक है। ये केंद्र है, चाहे ऐसे ले लीजिए चाहे ऐसे ले लीजिए, दोनों क्या होंगे, चौदह सेंटीमीटर व्यास, ठीक है, व्यास पूरा, चाहे ऐसे ले लीजिए कैसे भी लीजिए, पूरी एक बिंदु से दूसरे बिंदु के बीच की केंद्र से होके जाने वाली दूरी वही व्यास होती है, ठीक है। और इसके परिगत बेलन बनाया गया, परिगत मतलब इसकी परिधि से जुड़ता हुआ, ठीक। ये देखिए ये ये बनाया गया है परिगत, ठीक है। तो अब एक चीज देखिए, ठीक, अब एक चीज देखिए तुम, ये जो ये क्या है, इसकी गोले की, गोले का व्यास है, और यही जो परिगत बेलन होगा उसकी ऊंचाई होगी, ठीक है, यही परिगत बेलन की ऊंचाई होगी, ठीक है। अब इसको लगा लीजिए, कैसे निकालेंगे, पूछा क्या गया है, परिगत बेलन का आयतन, तो परिगत बेलन की, परिगत बेलन की त्रिज्या कितनी हो जाएगी, की त्रिज्या। अब एक चीज समझिए, ये इसका व्यास है गोले का, ठीक, तो ये ये बेलन का भी व्यास इतना ही होगा, तो जितना गोले का व्यास उतना ही बेलन का व्यास। बेलन का व्यास कितना है, चौदह सेंटीमीटर, मतलब गोले का व्यास है चौदह सेंटीमीटर, तो बेलन का भी व्यास चौदह होगा, और त्रिज्या कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी, तो सात सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक है। अब इसकी ऊंचाई कितनी है परिगत बेलन की, वो भी देख लीजिए कि जब इसका व्यास, जो व्यास है वही बेलन की ऊंचाई है, ठीक है, तो ऊंचाई पूरी पूरी चौदह सेंटीमीटर हो जाएगी। अब तो आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। परिगत बेलन का, परिगत बेलन का का आयतन बराबर, ठीक, होता है पाई आर स्क्वायर एच, बाईस बटे सात रख दीजिए, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर स्क्वायर आर है सात गुणा सात, और चौदह सेंटीमीटर है आपकी ऊंचाई, ठीक है। अब सात से काट दीजिए, सात दूनी चौदह, ठीक। अब इसकी गुणा कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, बाईस और दो की कर दीजिए तो चौवालीस गुणा उनचास, सात सत्ते उनचास। अब इनकी जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आएगा दो हजार एक सौ छप्पन घन सेंटीमीटर, ठीक है। इसकी मल्टीप्लाई करके देख लीजिएगा, मैंने पहले ही करके रख ली है इसलिए कि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो इसलिए, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका आसानी से लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह देखिए, ये क्वेश्चन जो है इसमें जो भी कैलकुलेशन है उसको लिख के रख लेते हैं। किसी गोले के आयतन और इसके परिगत बेलन के आयतन का अनुपात ज्ञात कीजिए। अब देखिए इसमें कोई चीज दी नहीं गई, लेकिन वही बात है, बिल्कुल वही बात। किसी गोले का आयतन, ठीक, गोले के आयतन और उसके परिगत बेलन के आयतन का अनुपात निकालना है, तो परिगत बेलन वही सेम सेम कंडीशन होगी, ठीक है।
जो इसकी त्रिज्या होगी, सॉरी जो गोलन, गोले का व्यास होगा वही बेलन की ऊंचाई होगी, ठीक है। तो और जो इसकी त्रिज्या जो होगी इसका दोगुनी होगी ऊंचाई, ठीक है। तो आप देख ही लीजिए, अगर गोले की त्रिज्या, गोले का आयतन, गोले का आयतन दिया गया तो गोले की तो त्रिज्या आपको पता ही है, सीधे सीधे गोले की त्रिज्या बराबर आर है और व्यास बराबर टू are है, ठीक है, क्योंकि त्रिज्या का दोगुना होता है। सीधे सीधे जब कोई चीज नहीं दी गई सीधे रख दीजिए। तो गोले का आयतन, आयतन कितना होगा, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, यही होगा। ये तो जब बाकी चीजें तो दी नहीं गई, आर इसकी आर ही दी गई है, इतना हो गया, ठीक। अब परिगत बेलन की त्रिज्या क्या होगी, परिगत बेलन की त्रिज्या, त्रिज्या, ठीक है। अब जितनी त्रिज्या इसकी होगी गोले की, उतनी ही त्रिज्या इसकी भी होगी, ठीक है। तो त्रिज्या तो सेम रहेगी, त्रिज्या आपकी आर रहेगी। और परिगत बेलन की जो ऊंचाई होगी, परिगत बेलन की ऊंचाई बराबर कितनी होगी, ये ऊंचाई जो है ये गोले के व्यास के बराबर होगी, गोले के व्यास के बराबर होगी, ठीक है। तो व्यास कितना है, टू are, तो ऊंचाई भी कितनी हो जाएगी, टू are. अब परिगत बेलन का भी निकाल लीजिए आयतन, ठीक। तो परिगत बेलन का आयतन, आयतन बराबर बेलन का होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई आर की जगह है आर ही रहेगा, आर स्क्वायर एच की जगह टू are है, ठीक है, टू are है। तो ये पाई ऐसे ही रहेगा, आर स्क्वायर और आर की गुणा हो जाएगी आर क्यूब और गुणे में दो, तो हो जाएगा टू पाई आर क्यूब. ये हो गई परिगत बेलन का आयतन। अब पूछा गया उन दोनों में अनुपात, तो सीधे सीधे निकाल दीजिए। गोले का आयतन, आयतन बटे में हो जाएगा परिगत बेलन का आयतन का आयतन, ठीक है। अब जब दोनों की वैल्यू रखें, गोले का कितना था चार बटे तीन पाई आर क्यूब, इसका है दो पाई आर क्यूब, तो pi r cube pi r cube cut गया, इधर बचा चार बटे तीन और होल अपॉन बच गया टू, टू अपॉन वन लिख सकते हैं, ठीक है। अब जब इसको चेंज करते हैं, ये भाग का चिन्ह होता है, ठीक है, इसको जब गुणे में बदलेंगे तो चार बटा तीन गुणा ये पलट जाएगा, एक ऊपर हो जाएगा दो नीचे, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, दो दूनी चार, तो दो अनुपात तीन आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। गो, गोले के आयतन और परिगत बेलन के आयतन में जो आपका वो होगा अनुपात, वो आपका दो अनुपात तीन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चार चौदह सेंटीमीटर व्यास के गोले से साठ सेंटीमीटर ऊंचाई का अधिकतम आयतन का शंकु बनाया गया है, शंकु का आयतन कितना होगा? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए से लिखा है, ठीक है, से, ठीक, सीधे सीधे क्या करना है आपको, सीधे सीधे आंसर ले आना है। चौदह सेंटीमीटर व्यास के गोले से, तो व्यास का गोला, ठीक, ये गोला है आपका, चौदह सेंटीमीटर इसकी व्यास है, ठीक, सात सेंटीमीटर ऊंचाई, इसकी ऊंचाई जो है वो सात सेंटीमीटर की ऊंचाई का एक शंकु बना दिया गया, ठीक, आयतन का शंकु बनाया गया है, शंकु का आयतन। अब देखिए बिल्कुल वो तो नीचे तो गोला होता ही है, कोई भी होता वृत्त होता ही है, ठीक है, तो यहाँ पे गोला ऐसे लगा दिया गया, ठीक। अब देखिए चौदह सेंटीमीटर व्यास के गोले से सात सेंटीमीटर ऊंचाई का अधिकतम आयतन का शंकु बनाया गया, शंकु का आयतन कितना होगा, ठीक है, तो शंकु का आयतन निकाल लीजिए, सीधे सीधे लग जाएगा पाई आर वन एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक। तो यहाँ पर देखिए आयतन बराबर एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, एक बटा तीन ऐसे ही रहेगा, पाई की जगह बाईस बाईस बटे सात हो जाएगा। आर कितनी है, जब व्यास चौदह है तो व्यास की आयतन त्रिज्या कितनी हो जाएगी, सात सेंटीमीटर, तो सात गुणा सात हो जाएगी आर स्क्वायर, और ऊंचाई कितनी है, सात ही ऊंचाई है, सात सात कट जाएगा, ऊपर बचेगा बाईस गुणा उनचास बटे में तीन, ठीक, बाईस गुणा उनचास की जो मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा एक हजार अठहत्तर बटे में तीन, या इसको लिख सकते हैं तीन सौ उनसठ दशमलव तीन तीन घन सेंटीमीटर, घन सेमी, यही इसका आंसर होगा, ठीक है। कोई ज्यादा दिक्कत नहीं, सीधे सीधे इसमें लिखा है कि चौदह सेंटीमीटर व्यास के गोले से सात सेंटीमीटर ऊंचाई का अधिकतम आयतन का शंकु बनाया गया है, शंकु का आयतन कितना होगा। अब शंकु का आयतन सीधे सीधे आप लोग निकाल दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव में दिया गया है एक अर्धगोला और एक शंकु के आयतन में एक अनुपात एक का अनुपात है, यदि शंकु की ऊंचाई आधार के व्यास के बराबर हो तो अर्धगोला और शंकु के व्यासों में अनुपात ज्ञात कीजिए। अब देखिए आयतनों में अनुपात एक अनुपात एक है, मतलब दोनों बराबर है, दोनों एक तरीके से बराबर, इन्होंने नहीं लिखा है, बस ये लिख दिया एक अनुपात एक उसका अनुपात है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है आपको, अब अर्धगोले की जो अर्धगोला है ये मान लीजिए आपका अर्धगोला है, ठीक है, इसकी त्रिज्या कितनी दी गई है, इसकी त्रिज्या दी नहीं गई है, बस खाली आयतनों में अनुपात है, तो त्रिज्या इसकी क्या हो गई आर वन मान लीजिए, आर वन, ठीक, जब इसकी दी ही नहीं गई त्रिज्या तब क्या, ठीक है। अब और फिर बोला गया है यदि शंकु की ऊंचाई आधार के व्यास के बराबर हो तो अर्धगोला और शंकु के व्यासों में अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक है। आधार के व्यास में <clears throat> आयतन, हाँ तो देखिए अब अब शंकु शंकु भी बना लीजिए, शंकु शंकु का भी इसमें बोला गया है, शंकु बना लीजिए, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है कि यदि शंकु की ऊंचाई आधार के व्यास के बराबर हो, तो ये जो ऊंचाई है, ये जो ऊंचाई है वो व्यास के बराबर है। तो व्यास बराबर क्या है, इसमें are to, are to मान लीजिए तो टू are to होगा, आर आपकी त्रिज्या है, त्रिज्या आपकी हो जाएगी आर आर टू, ठीक है। व्यास आपका टू are to हो गया, ठीक, टू मान लिया, टू are to मान लिया, ठीक है। त्रिज्या आपकी आर आर हो गई, ठीक है, आर आर टू हो गई। अब ऊंचाई जो है, ऊंचाई ऊंचाई कितनी हो जाएगी, ऊंचाई भी कितनी हो जाएगी, ऊंचाई लिखा है इसमें कि यदि शंकु की ऊंचाई आधार के व्यास के बराबर, तो व्यास के बराबर है तो टू are to हो जाएगी, ठीक है, टू are to इसकी ऊंचाई भी हो जाएगी। अब पूछा गया गया अर्धगोला और शंकु के व्यासों में अनुपात ज्ञात कीजिए, सीधे सीधे लिख दीजिए। अब आयतन दोनों के निकाल लीजिए, आराम से निकल आएगा। अर्धगोले का आयतन अपॉन शंकु का आयतन बराबर एक अनुपात एक लिखा है, ठीक। अर्धगोले का क्या होता है, दो बटा तीन पाई आर क्यूब की जगह आर वन क्यूब, क्यों आर वन दिया गया है ना त्रिज्या, इसकी क्या है एक बटे तीन पाई are to square, त्रिज्या दी नहीं गई है, ठीक। और ऊंचाई कितनी है two R two, two R two बराबर एक अनुपात एक। अब देखिए बटे में तीन कट गया, बटे तीन कट गया, पाई पाई कट गया, दो ये और दो ये कट गया, बचा कितना, इधर भी ऊपर बचा R one cube, R one cube और नीचे are to cube और are to की गुणा करेंगे तो ये are to cube बराबर एक अनुपात एक, या इसको लिख सकते हैं ऐसे लिख सकते हैं R one sorry R one upon R two बराबर क्यूब रूट एक अनुपात एक। अब एक का स्क्वायर रूट हो चाहे क्यूब रूट हो चाहे फोर्थ रूट हो, सारे क्या होंगे, एक अनुपात एक ही होंगे, ठीक, एक बटे एक ही होंगे। तो त्रिज्याओं का अनुपात कितना आ गया, एक अनुपात एक आया, ठीक। अब पूछा क्या गया था व्यासों में अनुपात। मैंने एक बार बहुत बार बता चुका हूं कि जब भी किसी किसी चीज के आ, की त्रिज्या, आपकी त्रिज्या का जो अनुपात होगा वही उसके व्यास का अनुपात होगा, ठीक है। तो व्यास का अनुपात कितना होगा, व्यास का भी अनुपात हो जाएगा two R two R one अनुपात टू are to बराबर एक अनुपात एक, ठीक है। ये व्यास आपके टू are one और टू are to थे, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। <clears throat> Next question देखते हैं। एक गोले के व्यास तथा एक शंकु की ऊंचाई में एक अनुपात दो का अनुपात है, यदि दोनों के आयतन समान हो तो उनकी त्रिज्याओं में अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो उनकी त्रिज्याओं में अनुपात ज्ञात करना है, ठीक है। तो एक गोले के व्यास तथा एक शंकु की ऊंचाई में एक अनुपात दो का अनुपात है, ठीक। तो अब गोले का व्यास व्यास मान लीजिए यक्स है, गोले का व्यास क्या व्यास बराबर एक्स मान लीजिए, ठीक है। तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, त्रिज्या हो जाएगी एक्स बटे दो, आधी होती है सीधे सीधे, ठीक है, या आधी होती है। और शंकु की ऊंचाई बोली गई है कि एक गोले के व्यास तथा शंकु की ऊंचाई में एक अनुपात दो का अनुपात है, तो जो व्यास है गोले का वो आपका एक हो गया और ऊंचाई होगी वो दो गुनी हो जाएगी इसकी, लेकिन शंकु की ऊंचाई जो है वो व्यास की दो गुनी, इसके व्यास की दो गुनी होगी। तो शंकु की ऊंचाई बराबर टू एक्स हो जाएगी, ठीक है। और शंकु की त्रिज्या दी नहीं गई है तो शंकु की त्रिज्या सीधे सीधे वही आर ही रख देंगे, ठीक है, आर ही रख देंगे यहाँ पर। तो शंकु की, की त्रिज्या बराबर, त्रिज्या बराबर हो जाएगी आर, ठीक। अब निकाल लीजिए, पूछा क्या गया, त्रिज्याओं में अनुपात ज्ञात कीजिए और शंकु की ऊंचाई में एक अनुपात दो का अनुपात है, यदि दोनों के आयतन समान हो तो बस इन्होंने क्वेश्चन सरल कर दिया है, दोनों के आयतन समान करने हैं। गोले का आयतन, आयतन बराबर शंकु का आयतन, शंकु का आयतन, ठीक। गोले का होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, आर गोले की कितनी है पाई वाई एक्स अपॉन टू, तो आर क्यूब इनकी हो जाएगी एक्स बटे दो का क्यूब, ठीक। शंकु का आयतन होगा एक बटा तीन पाई, आर की जगह आर ही था तो आर स्क्वायर, एच की जगह इनका टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा एक्स क्यूब, ठीक है। अब एक चीज देखिए, ये बटे में तीन जो है ये दोनों कट जाएंगे दोनों तरफ, पाई पाई कट जाएगा, ठीक है। दो से यहाँ चार, चार इसको अभी ऐसे रखे रखते हैं, ठीक है। तो ये चार गुणा यक्स का क्यूब हो जाएगा यक्स क्यूब अपॉन में टू का क्यूब, दो दूनी चार दूनी आठ हो जाएगा, ठीक है। दो का क्यूब क्या होता आठ, मैंने इसको लिख के आपको पहले ही टेलीग्राम पे अपलोड कर दिया था, क्यूब और स्क्वायर, ठीक है, उनको आप लोगों ने उम्मीद है याद कर लिया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे R square into two x इधर बचा, ठीक है। अब यक्स क्यूब इधर ही रखिए, ठीक है, यक्स क्यूब एक साथ रख लीजिए और बाकी आ, नहीं आर स्क्वायर एक तरफ रखिए, बाकी सारी चीजें इधर लेके आइए। तो चार दूनी आठ यहाँ बचेगा, तो यक्स क्यूब अपॉन टू, ये टू एक्स गुणे में है तो भाग में चला जाएगा, टू एक्स बराबर आर स्क्वायर, ठीक है। तो यक्स से ये कटेगा तो यक्स की पावर टू बचेगा, ठीक है। अब तो यहाँ आर स्क्वायर बराबर बचा है, यक्स स्क्वायर ऊपर है और नीचे दो दूनी चार, ठीक। तो आर बराबर कितनी आएगी, आर बराबर हो जाएगी under root x square upon four. X square का जो स्क्वायर रूट होगा आर बराबर वो हो जाएगा यक्स, और चार का स्क्वायर रूट होगा दो, तो आर की वैल्यू आपकी आ गई एक्स, एक्स बटे दो। अब यहाँ पे जानते हो क्या पूछा गया था, उनकी त्रिज्याओं में अनुपात। तो देखिए गोले की त्रिज्या भी आपके पास है और, और शंकु की त्रिज्या भी आपके पास निकल आई, क्योंकि शंकु की त्रिज्या आर मानी थी, ठीक है। तो गोले की त्रिज्या, त्रिज्या अनुपात पूछा गया ना, अनुपात शंकु की त्रिज्या, <clears throat> त्रिज्या, ठीक है। तो गोले की त्रिज्या एक्स बटे दो है, अनुपात एक्स बटे दो इसकी भी है, तो यही इनका अनुपात है दोनों का, ठीक है। तो क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। आप यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज की वीडियो में ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। अब दो क्वेश्चन ये हैं, इनको भी देख लेते हैं, फिर अगली, अगले चैप्टर को हम लोग कल डिस्कस करेंगे, ठीक है। कोई अच्छा सा एक चैप्टर लेके आएंगे। उम्मीद करते हैं कि कल से कल आयत और पिक्टोग्राफ और ये जो नहीं जितने भी दंड आरेख ये सब हैं, इनके ऊपर एक वीडियो लाऊंगा और वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसको बिल्कुल मत, मिस मत करिए। ये क्वेश्चन जो हैं इनमें से थोड़ा सा घुमा के भी क्वेश्चन दिया जा सकता है। इसमें तो मेरा क्वेश्चन, मेरा मकसद यही है कि समय का क्वेश्चन लगवा दिया जाए और तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, थोड़ी सी चीजों को समझने की क्षमता आ जाएगी कि किस तरीके से फॉर्मूले रखे जाते हैं, ठीक है। लेकिन जो पिक्टोग्राफ आयत है और दंड, दंड आरेख है या आयत चित्र है, ये सब चीजें हैं, ये एग्जैक्ट वैसे ही पूछी जाती हैं। तो उ-, मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगा कि आप लोग उसको जरूर देखें और पूरा पूरा देखें, क्योंकि उससे क्वेश्चन जरूर मतलब एग्जैक्ट वैसे ही आएगा। तो देखिए आप सेवंथ क्वेश्चन देख लेते हैं। एक बेलन और एक शंकु के आयतनों में तीन अनुपात दो का अनुपात है। यदि उनकी त्रिज्याओं में तीन अनुपात चार का अनुपात हो तो उनकी ऊंचाइयों में अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक है। सेवेंथ क्वेश्चन है। तो बेलन की त्रिज्या, यहाँ पर त्रिज्याओं में अनुपात बोला गया है, तो त्रिज्याओं में अनुपात निकाल लीजिए। मान लीजिए <clears throat> माना त्रिज्या, माना बेलन की त्रिज्या, ठीक, बेलन की त्रिज्या कितनी है, थ्री are, ठीक है। और ऊंचाई, ऊंचाई इसकी बेलन की दी नहीं है, तो ऊंचाई ऐसे ही मान लीजिए एच वन मान लीजिए, क्योंकि उनकी ऊंचाइयों में अनुपात पूछा गया है, तो एच वन ऊंचाई बेलन की मान लीजिए। अब शंकु के, शंकु की त्रिज्या, अब इसकी देखें थ्री are थी, क्योंकि इसका जो अनुपात है वो थ्री था बेलन का, और इसका है चार, तो त्रिज्या हो जाएगी फोर are, ठीक है। ऊंचाई इसकी भी नहीं पता, तो ऊंचाई इसकी मान लीजिए एच टू, ठीक। अब यहाँ पे पूछा गया है कि यदि उनकी, अ, बेलन और शंकु के आयतनों में अनुपात दिए गए हैं, ठीक, तो बेलन का अनुपात का आयतन सॉरी बटे शंकु का आयतन का आयतन बराबर है तीन बटे दो। यहाँ पे लाइन खींच लीजिए, अभी इधर जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अब कैसे रख लीजिए, बेलन का होता है पाई आर स्क्वायर, तो आर इसकी कितनी थी थ्री are, three are का स्क्वायर, तो एच की जगह एच वन बराबर सॉरी बटे में शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर, शंकु की त्रिज्या थी फोर are, तो फोर are का स्क्वायर इंटू एच टू बराबर कितना है तीन बटा दो, ठीक। अब इनको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। अब H one upon H two इधर रखिए, बाकी उधर लिए जाइए, सारी चीजें अपने आप सॉल्व हो जाएंगी। H one upon H two ऐसे ही रखिए, ठीक। यहाँ तीन बटे दो पहले से था, ये एक बटा तीन इधर गुणे में चला जाएगा, एक बटा तीन हो जाएगा पूरा पूरा, ठीक है। ये नीचे वाला पाई आपका गुणे में, नीचे वाली सारी चीजें ऊपर को चली जाएंगी, तो पाई ऊपर चला गया, फोर आर स्क्वायर ऊपर चला गया, ठीक है। अब यहाँ जो जो चीजें थी इनको नीचे ले आइए, ये पाई में चली जाएंगी और थ्री आर स्क्वायर इधर चली गई, ठीक है। तीन तीन कट गया, ठीक है। अब यहाँ से दो दूना चार कट गया, दो कट गया यहाँ पर, ठीक, पाई पाई कट गया, आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट गया, तो H one upon H two बचा क्या, H one upon H two बराबर बचा है, अब ये यहाँ पे बचा है दो, ठीक, दो यहाँ पे बचा है, सॉरी चार चौको सोलह, सॉरी यहाँ पे चार चौको सोलह होगा, अच्छा यहाँ तीन तीन नौ हो जाएगा, तीन नौ का स्क्वायर, सॉरी नौ का स्क्वायर, ये सोलह का स्क्वायर, अभी गड़बड़ हो जाता है क्वेश्चन, ठीक है। तो ये तीन का स्क्वायर ये नीचे चला गया और चार का स्क्वायर ऊपर, तो तीन का स्क्वायर नौ आर स्क्वायर हो जाएगा और चार का स्क्वायर चार सोलह आर स्क्वायर हो जाएगा। जब इसको सॉल्व करेंगे, तीन तीन कट गया, दो अट्ठे सोलह और नौ नीचे बचेगा, आठ बटे नौ, आठ बटा नौ आपका बचा। H one upon H two यही आपसे पूछा गया, तो पूछा क्या गया था, उनकी ऊंचाइयों में अनुपात, तो एच वन अनुपात एच टू बराबर आठ अनुपात नौ, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसमें है समान व्यास और समान ऊंचाई वाले एक बेलन, एक शंकु तथा एक गोले के आयतनों का अनुपात ज्ञात कीजिए। इनके अनुपात समान ऊंचाई, समान बेलन, मतलब सारे ऊंचाई और व्यास वाले सारे बेलन, शंकु और गोला है, ठीक है। तो यहाँ देखिए एक गोला बना लीजिए, इसका व्यास, ठीक है, शंकु का जो व्यास है ये भी समान होगा और बेलन का, बेलन और इसकी ऊंचाई बराबर होगी, ठीक है, ऊंचाई बराबर होगी, ऊंचाई भी बराबर है। तो जब इसकी ऊंचाई जो है, इसका जो व्यास है, ठीक, गोले का जो व्यास है वही इनकी ऊंचाई हो जाएगी, वही इनकी क्या हो जाएगी, ऊंचाई। तो आप देख लीजिए ऊंचाई बेलन, बेलन की सीधे सीधे रख दीजिए, किसका किसका आयतन बराबर है, आयतनों का अनुपात क्या होगा, तो बेलन का आयतन का आयतन अनुपात शंकु का आयतन, आयतन अनुपात गोले का आयतन, यही पूछा गया है। तो बेलन का तो हो जाएगा पाई आर, तो आर सबकी बराबर ही है, तो आर स्क्वायर, एच कितनी हो जाएगी, इसमें कहा गया जो एच है, एच, ठीक, जो ऊंचाई है, ऊंचाइयां भी तीनों की समान है, तो जब गोले के बराबर इसकी ऊंचाई है तो गोले का जो व्यास होगा मतलब टू are बराबर इसकी ऊंचाई हो जाएगी, इन दोनों की ऊंचाई कितनी हो जाएगी, टू are हो जाएगी, ठीक है। तो पाई आर स्क्वायर एच की जगह हो जाएगा टू are, ठीक, अनुपात कर लीजिए, शंकु का एक बटा तीन पाई आर ऐसे ही रहेगी आर स्क्वायर, और एच की जगह टू are, और चार बटे तीन सॉरी चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये आपका गोले का आयतन हो जाएगा, ठीक। तो इनकी जब गुणा करेंगे तो टू आगे आ जाएगा, पाई ऐसे ही रहेगा, आर स्क्वायर और आर की गुणा आर क्यूब, ठीक। एक बटा तीन ऐसे ही रहेगा, एक बटा तीन दो ऊपर आ जाएगा, दो गुणे में दो बटा तीन हो जाएगा, पाई ऐसे रहेगा, आर स्क्वायर और आर की गुणा आर क्यूब, अनुपात चार बटे तीन पाई आर क्यूब. अब यहाँ पे देखिए सारी चीजें कट जाएंगी, pi r cube, pi r cube और पाई आर क्यूब, ये तीनों चीजें कट जाएंगी, ठीक है। ये तीनों चीजें आपस में सॉल्व हो जाएंगी, कट जाएंगी, तो सिर्फ बचेगा दो अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात तीन, ठीक। यही आपका बेलन, शंकु और गोले का आयत, आयतनों में अनुपात होगा। लेकिन अब इसका इस टाइप का शायद अनुपात अनुपात का क्वेश्चन मैंने नहीं पढ़ाया है, इसको अब पढ़ा भी चुका हूँ शायद, हाँ पढ़ा चुका हूँ, इसका अनुपात का पढ़ा चुका हूँ कि अब इसको जानते हो क्या, इसको सरल करने के लिए क्या करते हैं, इसको नॉर्मल डिजिट्स में, ये तो अपॉन में परिमेय संख्याओं के रूप में लिखे हैं ना, तो इनको नॉर्मल संख्याओं में कैसे बदलेंगे। अब यहाँ पे देखिए जो हर होता है, हर, ठीक, हर जो इसका कितना है तीन है, इसका एक है, इसका तीन है, इसका तीन है। अब इनका जो वो लासा निकाल लीजिए, जब लासा निकालेंगे तो इसका सॉरी इसका मासा निकाल लीजिए, जब मासा निकालेंगे तो इनका कितना आएगा, तीन आएगा, सिर्फ तीन आएगा। तो तीन से आप लोग इसकी गुणा कर दीजिए, ठीक, तीन से दो बटा एक गुणे तीन, तो ये तो तीन दूनी छह सीधे सीधे हो जाएगा, ठीक। इसकी दो बटे दो अनुपात दो बटा तीन की गुणा तीन से करेंगे तो तीन तीन कट जाएगा, सिर्फ दो बचेगा। चार बटा तीन की गुणा तीन से करेंगे तो तीन तीन कट जाएगा, सिर्फ चार बचेगा। ये अनुपात आ जाएगा, लेकिन इसमें से दो कॉमन ले लेंगे तो दो तिया छः, दो इक्कन दो, दो दूनी चार, तो इनका जो अनुपात होगा, सरल अनुपात होगा, वो तीन अनुपात एक अनुपात दो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से सारे क्वेश्चन आज कंप्लीट हो गए हैं और हमारा जो आयतन का जो पार्ट था उसमें से मैंने कोशिश की है कि सारे जो क्वेश्चन है वो आपके कंप्लीट हो जाए, और मैंने अपनी तरफ से जितनी भी कोशिश मतलब हो सकती थी उतने मैंने क्वेश्चन यहाँ पे करवा दिए हैं, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आयत, दंड आरेख और जितने भी आरेख और पाई चार्ट, ये सारी चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज उसको मिस मत करिएगा, उससे क्वेश्चन जरूर आएंगे, ठीक है। और जैसे पढ़ाऊंगा लगभग वैसे ही आएंगे, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।